हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। आज के मॉर्निंग सेशन में आज के प्रमुख अखबारों से कई महत्वपूर्ण अपडेट को क्लियरिफाई करेंगे, जिनमें प्रमुखता से बात करें उनहत्तर हज़ार भर्ती में। उनहत्तर हज़ार भर्ती की कोर्ट अपडेट के साथ साथ SCERT और परिषद की अपडेट क्या है उस पर बातचीत करेंगे। इसके अलावा नकल माफिया गिरफ्तार हैं, कड़ी कार्रवाई की बात की गई है। माध्यमिक शिक्षा विभाग में बावन हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, माध्यमिक शिक्षा विभाग में बावन हज़ार जो टोटल पद हैं आपके शिक्षकों के और आपके अन्य कर्मचारियों को मिलाकर, तो इसमें बड़ी भर्ती की गुंजाइश की उम्मीदें हैं। हालांकि ऐसा भी आपके बेसिक शिक्षा विभाग में भी है, मैक्सिमम हज़ारों की तादाद में पद खाली हैं, पचास हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं करंट की सिचुएशन की अगर मैं बात करूं। बाकी आने वाले समय में ये पद और भी बढ़ते जाएंगे रिक्त पदों के सापेक्ष। एडेड विद्यालय में काउंसलिंग चार नवंबर से है भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ाने के लिए। और बीएड की फर्जी डिग्री पर जो शिक्षक थे उनको राहत की बात की गई है, तो सभी अपडेट को क्लियरिफाई करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो बात करेंगे उनहत्तर हज़ार भर्ती में सबसे पहले कोर्ट अपडेट की। तो आज आपकी उम्मीद है कि चौबीसवें नंबर पे आपकी जसप्रीत सिंह और पंकज मित्तल साहब की बेंच में उत्तर कुंजी मैटर है। हालांकि उम्मीद कमी है उसकी हर हर बार की तरह, क्योंकि जब आपके जज साहब ही बार बार ये बोलते हैं कि ऑर्डर आया कि नहीं उनहत्तर हज़ार भर्ती का, तो ही वो आ, बाकी की सुनवाई करेंगे। तो इससे सीधा सीधा स्पष्ट है कि आज भी उत्तर कुंजी मुद्दे पर कोई बड़ी अपडेट आपको देखने को नहीं मिल सकती है। दूसरी बात करें SCERT और परिषद की अपडेट, मॉर्निंग में आप लोगों को मैंने बात बताई थी कि एन आई सी को डाटा भेजने की बात की गई है और लखनऊ से सारे काम SCERT से ही सारे काम होंगे, जिसको लेकर अभ्यर्थियों का आज धरना प्रदर्शन भी हो सकता है महानिवेदन के रूप में। और आगे इसमें क्या कार्रवाई है, क्योंकि अधिकारी जो हैं वो बार बार ये बात कहते आए हैं कि ऑर्डर संबंधित जो भी अपडेट है उसको ही ध्यान में रखते हुए आगे बात की जाएगी। लेकिन जिस प्रकार से अंदर ही अंदर ये काम हो रहे हैं वो ये प्रदर्शित कर रहा है कि ऑर्डर आ रहा है नहीं आ रहा है उससे इनको अभी कोई देखने वाली बात नहीं है। लेकिन हाल फिलहाल में भी हफ्ते दो हफ्ते का समय लग सकता है, या इस हफ्ते या अगले हफ्ते में आपको बड़ी अपडेट देखने को मिल सकती है इकतीस छः सौ इकसठ भर्ती संबंधित। अब मैं यहाँ पर अपडेट देता हूँ, तो पिछली वीडियो में भी कई लोगों ने बोला कि आप सपोर्टर हैं इकतीस छः सौ इकसठ के। मैं सपोर्टर हूँ एकजुटता का। आप कहीं पर भी अपनी एकजुटता दिखाइए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपकी थिंकिंग के ऊपर। मैं यहाँ पे न्यूज़ अपडेट आपको देता हूँ तो उसी प्रकार से आप लोग कंसीडर किया करिए। मैं किसी के पाले में हूँ, किसके पाले में नहीं हूँ, मैं किसको सपोर्ट करता हूँ, नहीं सपोर्ट करता हूँ, it doesn't matter, और इसकी कोई वैल्यू भी नहीं है इस बात की। दूसरी इंपॉर्टेंट बात पे आ जाते हैं। नकल माफिया जो उनहत्तर हज़ार भर्ती में सेंधमारी करके दीमक की तरह खोखला कर रहे हैं विभाग को, उनहत्तर हज़ार भर्ती नहीं, तमाम भर्तियों को इन्होंने चरम पर पहुँचाया है और उसमें जो मेहनत का अभ्यर्थी हैं, मानसिक प्रताड़ना के शिकार इन जैसे दीमकों की वजह से होते हैं तो इनके ऊपर सख्त सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। तो इस अपडेट को मैंने कल आपको पोस्ट किया था कम्युनिटी में भी इसकी खबर दी थी कि नकल माफिया चंद्रमा यादव गिरफ्तार है, उन्हें तरह से शिक्षक भर्ती धांधली का है आरोपी। पुलिस ने हिंदू हॉस्टल चौराहे से पकड़ा है। चार महीने तक छकाने के बाद अब हाथ आए, क्यों हाथ आए उसके पीछे रीज़न भी जान लीजिए, क्योंकि सरकार ने कुड़की का चस्पा कर दिया था। कुड़की का आदेश आपको कुछ दिन पहले ही आपको अपडेट मिली होगी। तो अब कहाँ भाग के जाएँगे ये? उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में धांधली मामले में वांछित नकल माफिया चंद्रमा यादव आखिरकार पकड़ा गया। एसटीएफ ने सोमवार को हिंदू हॉस्टल चौराहे के पास से गिरफ्तार किया। एसटीएफ अफसरों का दावा है कि पूछताछ में उसने परीक्षा से पहले अपने कॉलेज से प्रश्न पत्र सरगना के एल पटेल तक पहुँचने की बात कबूली कबूल की है। और इसमें लंबे समय से इनकी जाँच हो रही है। अभी के एल पटेल तो फरार हैं ही, हालाँकि इनसे अच्छे से वसूली की जाएगी और जो अभ्यर्थियों को मानसिक प्रताड़ना दी गई है, बार बार परेशान किया गया है, उसकी भी खातिरदारी इनसे वसूली जाएगी। एडेड विद्यालयों की बात करें तो अध्यापक भर्ती के लिए काउंसलिंग नवंबर में स्टार्ट हो जाएगी। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड इंटर कॉलेजों में अध्यापकों की भर्ती के लिए 2013 में जो जारी विज्ञापन के तहत बचे हुए दो सौ निन्यानवे जो पद हैं उसकी नवंबर में काउंसलिंग कराएगा। यह जानकारी निदेशक माध्यमिक दिव्यकांत शुक्ल ने मामले में लंबित अवमानना याचिका पर हलफनामा दाखिल कर दी है। निदेशक की ओर से इस बात की जानकारी आपके न्यायमूर्ति त्रिपाठी एम सी त्रिपाठी ने अवमानना याचिका पर अगली सुनवाई के लिए 18 नवंबर की तारीख लगाते हुए की गई कार्रवाई से अवगत कराने का निर्देश दिया है कि आपने क्या क्या कार्रवाई की है, उसका आप हलफनामा एक, उसका स्पष्टीकरण आप 18 नवंबर की सुनवाई में देंगे। तो कहने कहीं जो बचे हुए 2013 के टीजीटी के जो पद हैं उनके लिए एक बड़ी अपडेट है कि दो सौ निन्यानवे जो रिमेनिंग पद हैं उसमें नवंबर में आपकी काउंसलिंग आपको देखने को मिल सकती है। तो सभी को ढेरों बधाइयाँ। जो इस समय की सबसे बड़ी अपडेट है वो ये है कि खुशखबरी है, माध्यमिक शिक्षा विभाग में बावन हज़ार एक सौ दस पद खाली हैं। समूह क के इक्कीस सौ दस, समूह ख के सोलह सौ दो और समूह ग में अड़तालीस हज़ार तीन सौ अंठानवे पद खाली हैं, जो अपने आप में सबसे ज़्यादा ग्रुप सी की वैकेंसीज यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और कौन-कौन से पद हैं यहाँ पर भी अब आप देख लीजिए। समूह क में एडेड माध्यमिक कॉलेजों में प्रधानाचार्य के इक्कीस सौ दस पद हैं। समूह ख में राजकीय कॉलेजों में प्रधानाचार्य के तीन सौ उनहत्तर पद हैं। बेसिक शिक्षा अधिकारी व सहायक बेसिक शिक्षा अधिकारी के बाईस पद हैं। वरिष्ठ प्रवक्ता के एक सौ एक, एडेड कॉलेजों में प्रचार के सात सौ अट्ठावन, संस्कृत स्कूल में प्रचार के तीन सौ बावन, समूह ग में राजकीय कॉलेजों में प्रवक्ता महिला छः सौ छब्बीस, राजकीय कॉलेजों में प्रवक्ता पुरुष बारह सौ तिरानवे, राजकीय कॉलेजों में सहायक अध्यापक महिला बयालीस सौ सत्तावन, वहीं पुरुष छियालीस सौ इक्यासी, प्रवक्ता छब्बीस सौ छियानवे, सहायक अध्यापक इकतीस आठ सौ अट्ठारह, एडेड कॉलेजों में लिपिक चौदह सौ पचासी और सहायक अध्यापक एक सौ उन्नीस संस्कृत विद्यालय में। तो ये जो पूरा डाटा है, इसका पूरा योग जो है वो बावन हज़ार है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि अड़तालीस हज़ार तीन सौ अंठानवे पद जो आपके समूह ग में है, जिसमें सहायक अध्यापक भी आते हैं, तो इन सहायक अध्यापक जो इनके टोटल पद हैं यहाँ पर एडेड कॉलेजों में जो सहायक अध्यापक हैं उनके इकतीस हज़ार आठ सौ अट्ठारह पद यहाँ पर देखने को मिले, जो अपने आप में अपने आप में सबसे बड़ी संख्या है। तो इस पर आपको मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सख्ती के बाद सरकारी महकमे में रिक्त पदों का ब्यौरा तैयार हो चुका है और इसमें समूह सबके पूरे टोटल पद हैं। और इसमें देखने वाली बात है कि आने वाले समय में जो अभ्यर्थी काफ़ी दिनों से जो बीएड के अभ्यर्थी इसके लिए प्रतिबद्धता के साथ तैयारी कर रहे थे, थोड़ा सा मायूस भी थे कि बड़े पद देखने को नहीं मिल रहे हैं, बड़े पद अब आपको देखने को मिलेंगे आने वाले समय में। और जल्दी आपको इसका विज्ञापन, भर्ती की प्रक्रिया और भर्ती की परीक्षा के संबंधित जानकारी आपको मिलेगी। तो उम्मीद करेंगे कि आपको कुछ बड़ी अपडेट मिले और अपनी तैयारी ज़ोरों शोरों से रखिएगा, क्योंकि इन सभी पदों के बाद ये भी जानते रहिएगा कि भविष्य में आपको इतने बड़े पद नहीं देखने को मिलेंगे। अगर इन इन पदों पर भर्ती प्रक्रिया संपन्न हो जाती है तो आने वाले समय में काफ़ी लंबा इंतज़ार करना पड़ेगा। तो इस बार मौका हाथ से ना छूटे, इस बात की पूरी कोशिश करिएगा और अपनी तैयारी मजबूत तरीके से करते रहिएगा। बात करें अल्टी ग्रेड की, तो अल्टी ग्रेड के कई चयनितों की फाइलें फंसी हैं। अभ्यर्थियों ने यूपीपीएससी में किया प्रदर्शन, फाइलें निदेशालय को भेजने की मांग की गई है और आश्वासन मिला है इसका। अल्टी ग्रेड शिक्षक भर्ती में चयनित कई विषयों के अभ्यर्थियों की फाइलें जो हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में ही फंसी हैं, जबकि तेरह विषयों में चयनित अभ्यर्थियों की काउंसलिंग हो चुकी है। इस मसले पर चयनित अभ्यर्थी सोमवार को आयोग पहुंचे और वहां प्रदर्शन का ज्ञापन सौंपा। अभ्यर्थियों को आश्वासन दिया गया है कि पीसीएस 2020 प्रारंभिक परीक्षा के बाद चयनित अभ्यर्थियों की फाइलें निदेशालय को भेज दी जाएंगी। तो कल ये परीक्षा जो है वो संपन्न हो चुकी है, माफ़ करिएगा संडे को ये परीक्षा जो है वो संपन्न हो चुकी है। और उम्मीद करेंगे कि इसके बाद एल टी ग्रेड के जो अभ्यर्थी जिनकी फाइलें नहीं पहुंची हैं वो पहुंच जाएं और जल्द से जल्द इस पर भी काम हो सके। दूसरी इंपॉर्टेंट एल टी ग्रेड से संबंधित इस हफ्ते आपको कुछ बड़ी अपडेट देखने को मिल सकती है सामाजिक विज्ञान विषय से संबंधित रिजल्ट की, और इसी में सबसे ज़्यादा पद हैं और उम्मीद करेंगे कि ये पद खाली कुछ ना बचे, मैक्सिमम लोगों का इसमें चयन हो जाए, ताकि जो वैकेंसीज़ हैं उनहत्तर हज़ार में उसमें भी मैक्सिमम लोगों का और भी मौका मिल सके। दूसरी इंपॉर्टेंट अपडेट है कि बीएड की फर्जी डिग्री से नियुक्त शिक्षकों को राहत है और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने आगरा विश्वविद्यालय की फर्जी बीएड डिग्री के आधार पर नियुक्त फिरोजाबाद के सहायक अध्यापकों का वेतन भुगतान रोकने के एकल पीठ के फैसले को उस पर रोक लगा दी है और अपील करने वाले शिक्षकों की सेवा जारी रखते हुए नियमित वेतन भुगतान करने का निर्देश दिया है।
और इसको रोक लगाने के लिए सरकार भी पूरी तरीके से आगे बढ़ रही है, जिसमें ये आदेश न्यायमूर्ति गोविंद माथुर व न्यायमूर्ति सिद्धार्थ वर्मा ने खंडपीठ ने धर्मेंद्र कुमार कंसाना व अन्य सहायक अध्यापकों के विशेष अपील पर दिया है। कोर्ट ने इस अपील को लंबित अपीलों के साथ पेश करने का निर्देश दिया है। और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि जो 2004-2005 वाला सत्र था जहां से बीएड किया गया था, इसमें फर्जी डिग्री की जांच एसआईटी को सौंपी गई थी और एसआईटी ने अपनी रिपोर्ट में बड़ी संख्या में डिग्रियों को फर्जी बताते हुए कार्रवाई करने की सिफारिश की थी और एकल पीठ ने इसी को देखते हुए तत्काल प्रभाव से भुगतान पर रोक लगा दी थी। गाइडलाइन का पालन करते हुए और इसमें छूट दी की छूट हाईकोर्ट ने वाराणसी के वफ्त इमाम बाड़ा मस्जिद मीर इमाम अली मेहंदी बेगम याचिका पर अनुमति दी है और इसी को देखते हुए ये गाइडलाइन जारी की गई है और डबल बेंच ने इस पर रोक लगा दी है, जो सिंगल बेंच का फैसला था कि फर्जी डिग्री पर तत्काल प्रभाव से भुगतान रोक दिया जाए। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट रही। बाकी आज बड़ी जो भी अपडेट आएंगी आपको चैनल से मिलती रहेगी। बने रहिए Rai Educational के साथ। Best of luck, thank you so much.